Dear children, good morning. आज हम पढ़ेंगे chapter 3 I help others. ये कौन सा चैप्टर है? ये moral science का चैप्टर है क्लास 1 का, ठीक है। I help others मतलब मैं दूसरों की मदद करता हूँ या फिर मैं दूसरों की मदद करती हूँ। Tick how you help mummy and papa. Tick करो कि आप अपने मम्मी और पापा की हेल्प कैसे करते हो। I help mummy and papa when, मैं अपने मम्मी और पापा की तब मदद करती हूँ जब I water the plants every day, जब मैं पौधों को हर रोज पानी देती हूँ या पानी देता हूँ। I pack my school bag, जब मैं अपने स्कूल बैग को तैयार करता हूँ। I do not do my homework, जब मैं अपने होमवर्क नहीं करता हूँ। I keep my room clean, जब मैं अपने रूम को साफ रखता हूँ। ठीक है, तो जाहिर सी बात है कि तीसरे ऑप्शन को छोड़ के बाकी सारे ऑप्शन सही होंगे। ओके, अब यहाँ स्टोरी पढ़ते हैं। Read this picture story. Look what has happened to Ali. देखो अली के साथ क्या हुआ। Reena runs to help Ali. Reena Ali की मदद को दौड़ती है। What is Reena doing? Tell your partner. Reena क्या कर रही है? अपने पार्टनर को बताओ। Reena and Ali go to their classroom. Ali और रीना अपने क्लासरूम में जाते हैं या क्लासरूम की ओर जाते हैं। We must help each other. हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। Thank you Reena, says Ali. Ali ने कहा शुक्रिया Reena. Thank you Reena, says teacher. Teacher ने कहा शुक्रिया Reena. Is Reena a helpful girl? क्या रीना बहुत हेल्पफुल गर्ल है? Reena smiles. You are welcome. Reena मुस्कुराती है और कहती है you are welcome. I am happy to help. मुझे, मैं मदद करके खुश हूँ। अब आइए यहाँ देखते हैं work time. Tick what you do.
अब टिक करिए कि आप क्या करेंगे। After playing with my toys, अपने खिलौनों से खेलने के बाद आप क्या करेंगे? I put them back, मैं उसे वापस रख दूंगी। I leave them on the floor, मैं उसे फर्श पे ही पड़े रहने दूंगी। आप क्या करेंगे? जाहिर सी बात है उसे अब खेल करके वापस रख देंगे, है ना? ये वाला राइट होगा। When the door bell rings, जब भी आपके घर का बेल बजता है, I keep playing, मैं खेलता रहता हूँ। या फिर I run and see who is at the door, या फिर मैं दौड़, अ, डोर की तरफ दौड़ता हुआ देखता हूँ कि कौन आया। बताइए तो क्या होगा? जाहिर सी बात है बी होगा, ठीक है। आफ्टर फिनिशिंग माय फूड, अपना खाना ख़त्म करने के बाद, I leave the plate on the table, मैं अपने प्लेट को टेबल पर ही छोड़ देता हूँ। या फिर I keep the plate in the kitchen sink. ये क्या कह रहा है कि मैं खाना फिनिश करने के बाद, अपने फूड फिनिश करने के बाद अपने प्लेट को ले जाके किचन के सिंक में डाल देती हूँ या डाल देता हूँ। तो कौन सा सही करते हो आप? ये वाला second. Okay. When guest visitors, यदि कोई हमारे घर में मेहमान आता है तो आप क्या करते हो? I greet them and serve them water, मैं उनका अभिवादन करता हूँ और जल से उनका स्वागत करता हूँ। या फिर I go and hide in the room, मैं रूम में जाके छिप जाता हूँ। दोनों में से आप क्या करते हैं? फर्स्ट वाला करना चाहिए। ओके, तो बच्चों moral science में हम क्या सीखते हैं? हम मोरल वैल्यू सीखते हैं, हम गुड मैनर सीखते हैं, ठीक है। यानी कि अपने टॉयज से खेलने के बाद हमें उसे वहीं पे नहीं छोड़ना है, उसे वापस उसके जगह पे रख देना है। ये हमने सीखा। सेकंड में हमने सीखा कि यदि हमारे घर का डोर बेल बजता है तो हमें खेलते नहीं रहना चाहिए, बल्कि दौड़ करके जाके देखना चाहिए कि कौन आया है, ठीक है। तीसरे में हमने सीखा कि जब हम खाना फिनिश कर लेते हैं, अपने फूड फिनिश कर लेते हैं, तो हमें प्लेट जो है वहीं पे नहीं छोड़ना चाहिए टेबल पे, ठीक है, बल्कि हमें अपने प्लेट को उठाना है और किचन सिंक में जाकर के रख देना है। ओके, नेक्स्ट हमने क्या सीखा? व्हेन गेस्ट विजिटर्स, जब भी हमारे घर कोई मेहमान आता है तो हमें उनका अभिवादन करना चाहिए और जल से उनका स्वागत करना चाहिए, यानी कि उनको सबसे पहले उनको जल पेश करना चाहिए, ठीक है। और सेकंड में हमने क्या सीखा कि हमें उस समय रूम में नहीं छिपना चाहिए। ओके, टॉक टाइम यानी कि बोलने की बारी है। How can you help others? आप दूसरों की मदद कैसे कर सकते हो? Look at the pictures and tell your partner. इन तस्वीरों को देखिए और अपने पार्टनर को बताइए। Your parents, आप अपने पेरेंट्स यानी कि अपने माता पिता की मदद कैसे कर सकते हैं बताइए। घर के काम में उनकी मदद करके। Your teachers, अपने टीचर्स की मदद आप कैसे कर सकते हैं? क्लास में पिन ड्रॉप साइलेंस मेंटेन करके, क्लास को साफ करके, ठीक है। <clears throat> साफ करने का मतलब है कम, आ, क्लास को साफ रख के, मतलब क्लास को गंदा नहीं करना चाहिए, है ना। Your friends, अपने दोस्तों की मदद आप कैसे कर सकते हैं? उनके साथ कोई भी सामान या कोई भी आइटम्स शेयर करके, ओके, और हर काम में उनकी हेल्प करके। अब हम आगे देखते हैं skill time. Tick the pictures that show helpful children. उस पिक्चर को टिक करिए जहां आपको लगता है कि बच्चा जो है वो हेल्पफुल है। Your friend is carrying a heavy load, sorry, your friend is carrying a heavy bag. आपका फ्रेंड बहुत हैवी बैग कैरी कर रहा है, तो आप क्या करोगे इन दोनों में से? उसे करने दोगे या उसकी मदद करोगे? जाहिर सी बात है हमें मदद करना चाहिए, है ना। तो ये वाला हम टिक करेंगे। अब यहाँ देखते हैं, your father has come back from office. आपके पापा ऑफिस से वापस आ गए हैं, तो आप क्या करोगे? उन्हें पानी ला के देगो, सॉरी, उन्हें पानी ला के दोगे या फिर उनको उसी तरीके से टेंशन में छोड़ करके आप खेलते रहोगे? बताइए। पानी ला के दोगे, very good. Your friend forgot to get her tiffin. यदि आपके फ्रेंड स्कूल में टिफ़िन लाना भूल जाए तो आप क्या करोगे? उनके साथ अपने टिफ़िन शेयर करोगे या फिर वो देखते रहेंगे, आप चुपचाप खाते रहोगे? क्या करोगे? हम टिफ़िन शेयर करेंगे, ठीक है। यानी कि इस चैप्टर में हम क्या पढ़ रहे हैं बच्चों? हम ये पढ़ रहे हैं कि हमें अपने फ्रेंड के साथ हर चीज़ शेयर करनी चाहिए और हमें सभी की मदद करनी चाहिए, हमें आपस में एक दूसरे की मदद करनी चाहिए, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पे fun time. Grandpa has lost his walking stick, help him reach it. हमारे जो ग्रैंडपा हैं वो अपनी वॉकिंग स्टिक गुम कर चुके हैं, तो उनको यहाँ तक पहुँचाने में मदद कीजिए। यहाँ ऑलरेडी बना हुआ है, लेकिन यदि आपके पास बुक है तो आप इसको ट्राई करके देख सकते हैं ना। यहाँ से जाएंगे ऐसे करके, यहाँ से ऐसे करके आएंगे, फिर यहाँ से जाएंगे ऐसे करके और यहाँ से जाके इनको स्टिक तक पहुँचा देंगे। ओके, तो इस वीडियो को बार बार रिपीट करके देखिए और चैप्टर के कॉन्सेप्ट को बच्चों समझने की कोशिश कीजिए। Thank you.